आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, PHYSICS और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello friends, हमारे पास एक क्वेश्चन दे रखा है। इसमें बोला गया दो साइकिलिस्ट है जो साइकिल करता है अराउंड ए circular ट्रैक, ठीक है, जिसकी radii R one and R two दे रखी है और यूनिफॉर्म रेट से, मतलब जो इसकी स्पीड है वो कांस्टेंट रहती है थ्रू आउट दिस मोशन, ठीक है। अब बोल रहा है both of them take same time to complete one revolution. दोनों जो एक आर वन पे रोटेट कर रहा है, एक are to पे, दोनों सेम टाइम लेता है उस पूरे रिवॉल्यूशन को कंप्लीट करने में। तो बोला गया है देयर एंगुलर स्पीड जो है उसकी रेशियो क्या होगी, ये क्वेश्चन पूछा गया। देखो हमारे पास जो circular ट्रैक है इस तरीके से, ठीक है, तो सपोज करो एक की रेडियस जो दे रखी है वो कितनी दे रखी है आर वन, और जो दूसरी की रेडियस दे रखी है वो कितनी दे रखी है are to, ठीक है। ये यहाँ पे सपोज करते हैं हम एंगुलर वेलोसिटी ओमेगा वन से रोटेट कर रहा है, ये यहाँ पे एंगुलर वेलोसिटी ओमेगा टू से रोटेट कर रहा है, ठीक है। अब दोनों का जो टाइम पीरियड ऑफ रोटेशन है वो सेम है, मतलब दोनों सेम टाइम लेता है रोटेट करने के लिए टी टी, ठीक है। तो टाइम पीरियड ऑफ रोटेशन क्या होता है कि एक रोटेशन इसको कंप्लीट करने में टोटल कितना टाइम लगेगा, ठीक है। तो ये टी वन और टी टू दोनों है एक्चुअली में, ये भी टी के बराबर है और ये भी टी के बराबर है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए सपोज करो कि इसकी जो स्पीड है इंस्टेंटेनियस स्पीड किसी एक पॉइंट पे वो कांस्टेंट यूनिफॉर्म रेट से रोटेट कर रहा है। तो सपोज करते हो यहाँ पे इसकी वेलोसिटी वी वन है, तो हर पॉइंट पे इसकी वेलोसिटी क्या होगी वी वन होगी। इस तरीके से ये घूम रहा है, इसके चारों तरफ रिवॉल्यूशन कर रहा है, ठीक है। सिमिलरली यहाँ पे हम जूम कर लेते हैं, इसकी वेलोसिटी we to है, यहाँ पे इसकी वेलोसिटी we to है, यहाँ पे भी इसकी वेलोसिटी जो होनी चाहिए दैट इज़ वी टू है, ठीक है। ऐसे ये घूम रहा है। तो आपको पता होना चाहिए कि जो ओमेगा वन होता है वो क्या होता है V one upon R one के बराबर होता है, और ओमेगा टू जो होता है वो क्या होता है V two upon R two के बराबर होता है, ठीक है। तो यहाँ से आप देख सकते हो कि जो omega one upon omega two आएगा किसके बराबर आएगा, V one upon V two into R two upon R one के बराबर आएगी, ठीक है। तो R one into R two की वैल्यू कितनी है, capital R one capital R two दे रखा है, तो ये V one R two upon V two R one के बराबर आएगा। तो इन दोनों का रेशियो हमें फाइंड करना है एक्चुअली में, ठीक है, ये चीज़ें फाइंड करनी है। तो हमारे पास पहले वी वन वी टू की रेशियो फाइंड करनी पड़ेगी। तो आपको पता है टाइम पीरियड ऑफ रोटेशन कितना है, टी वन है, ठीक है। आपको इसको एक पूरा रिवॉल्यूशन कंप्लीट करने में कितनी डिस्टेंस ट्रेवल करनी पड़ेगी, तो ये डिस्टेंस ट्रेवल करनी पड़ेगी टू पाई आर वन। इसको कितनी डिस्टेंस ट्रेवल करनी पड़ेगी, टू पाई are to, जितना इसका सरकमफ्रेंस है, तो ठीक है। तो टाइम जो होता है टोटल डिस्टेंस अपॉन इसकी स्पीड होगी, तो डिस्टेंस कितनी हो जाएगी two pi R one upon speed कितना होता है वी वन। सिमिलरली जो टी टू दे रखा है वो कितना दे रखा है two pi R two divide by V two.
तो देखो टी वन इक्वल्स टू हमारे पास क्या देखा है टी टू तो ये हो जाएगा two pi R one upon V one equals to हो जाएगा two pi R two upon V two ठीक है? तो यहाँ से आप देखोगे कि V two R one equals to क्या हो गया? Are to we one ठीक है? ये हमारे पास रिलेशन आ गया। अब यहाँ से आप फाइंड कर सकते हो कि V one R two upon V two R one जो है इक्वल्स टू क्या आ जाएगा? वन आ जाएगा। ठीक है? ये चीज़ें आपको क्लियर हो गई। अब देखो यहाँ इक्वेशन वन पे आप देखोगे कि omega one upon omega two क्या था? V one R two upon V two R one और यहाँ पे क्या V one R two upon V two R one तो फ्रॉम इक्वेशन वन से ये क्या हो जाएगा? Omega one upon omega two equals to one आ जाएगा। और हम क्या कह सकते हैं कि ओमेगा वन ओमेगा टू की जो रेशियो होगी वन इज टू वन होगी। तो जो हमारा आंसर करेक्ट होगा that is option number third correct हो जाएगा वन इज टू वन क्योंकि यहाँ पे एंगुलर स्पीड की रेशियो पूछी गई थी। तो ये हमारा वन इज टू वन आएगा और ये हमारा आंसर हो जाएगा। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।